नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Aman Prayas GK GS में। तो जैसा कि फ्रेंड्स SSC GD 24 के रिजल्ट का इंतजार हम और आप मिलकर कर रहे हैं कि रिजल्ट कब तक आएगा और हमारी फिजिकल की तैयारी भी चल रही है। आज कुल मिलाकर आपका चौदह तारीख है, यानी आधा मई बीत चुका है और अभी तक रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। उसके बारे में बात तो हम लोग समय समय पर कर ही रहे हैं कि रिजल्ट मई में ही आए आएगा या इसके आसपास देखने को मिल सकता है। ऐसे ऐसा एसएससी भी लगातार कर रही है और बाकी जगह पर भी देखने को मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे SSC GD 2025 के बारे में। जो लोग SSC GD 2025 की तैयारी कर रहे हैं, जिनका सपना SSC GD 2025 में जाने का है, या वो बच्चे जो कि पिछले बार कुछ नंबर से रह गए हैं, जैसा कि हमने गूगल फॉर्म जब भराया था, आपके आंसर किया आया था कटअप की जानकारी के लिए, तो उसमें हमने पाया था कि लगभग 40 परसेंट से ज़्यादा ऐसा बच्चा है जो कि 160 में से 70 या 80 नंबर के आसपास ही ला पा रहा था। यह वाकई में दुखदाई वाली बात भी है कि आप कुल 80 प्रश्न में से मात्र 40 से 45 प्रश्न ही सही कर पा रहे हैं और आपको पता है कि इतने प्रश्न प्रश्नों से सिलेक्शन नहीं होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में हम 2025 के syllabus को समझने का प्रयास करेंगे, साथ में SSC GD 2025 को क्रैक करने की सही रणनीति क्या हो सकती है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के। वीडियो में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, इससे पहले बात कर लेते हैं टेक्स्ट बुक पे चल रहे समर सक्सेस सेल के बारे में, जो कि 14 से 16 मई तक आपका चलना है। इसमें आपका बहुत बड़ा डिस्काउंट है जो कि दिया गया है, जो कि आप लोग बहुत दिनों से मांग भी कर रहे थे। इस ऑफर के दौरान अगर आप इनका ईयरली का टेक्स्ट बुक पास प्रो लेते हैं तो मात्र आपको तीन सौ सात रुपये में है जो कि मिलने वाला है। कूपन कोड आप अगर आप APG यूज करते हैं तो आपको दस परसेंट की जगह बारह परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ भी मिलेगा। और आप लोग को अगर नहीं पता है कि टेक्स्ट बुक पर क्या क्या तीन सौ सात में मिलने वाला है तो देखिए यह तीन सौ सात रुपये में दोस्तों आपको 700 प्लस एग्जाम का जो आपका टेस्ट सीरीज है जो कि आपका अनलॉक हो जाएगा। साथ में जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होता है वो आपका अनलॉक हो जाएगा। ठीक है, टेस्ट सीरीज की बात करेंगे तो अस्सी हज़ार प्लस मॉक टेस्ट आपका अनलॉक होगा, सत्रह हज़ार प्लस पीवाई की आपको अनलॉक होगा, बीस लाख प्लस जो बच्चे हैं आपका एक्टिव यूजर हैं आपके टेक्स्ट बुक पर, चाहे आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, बैंक का तैयारी कर रहे हो, रेलवे का तैयारी कर रहे हो, डिफेंस का तैयारी कर रहे हो या आपके स्टेट लेवल का कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उन सभी एग्जामों का मॉक टेस्ट वगैरह आप यहाँ पर दे सकते हैं। पीवाईक्यू को डाउनलोड कर पाते हैं मात्र एक ही पास पे, जो कि आपको मात्र तीन सौ सात में मिल रहा है। तो इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कमेंट सेक्शन में पिन क्या रहेगा, तो आप लोग जाकर एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड, सबसे पहले आप लोग को यह पता होना चाहिए कि आपका जो SSC GD 2025 का जो फॉर्म है वो आपका कब से भराएगा। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं फॉर्म डेट का। तो जो फॉर्म डेट है जो कि एसएससी के ने कैलेंडर जो जारी किया था उसमें साफ साफ बताया गया है कि आपका SSC GD जो पच्चीस का जो आपका फॉर्म है वो दोस्तों आपका 27 अगस्त से भराना शुरू हो जाएगा। यानी कि 27 अगस्त को आपका जो notification है वो आपका एसएससी के द्वारा जारी किया जाएगा।
इसके अलावा जो वैकेंसी आपका अप्रॉक्स रहने की जो संभावना है वो दोस्तों आपका पच्चीस हज़ार प्लस है, जैसा कि SSC GD का अब तक का ट्रेंड चल रहा है। तो हम लोग कह सकते हैं कि आपका पच्चीस हज़ार प्लस फॉर्म है, जो कि पच्चीस हज़ार प्लस जो वैकेंसी है वो इस बार आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो बात रही कि नए बच्चे हैं जो कि क्या पढ़ें और जो बिगनर्स हैं या जो पहले तैयारी पहले एग्जाम दो चौबीस में दे चुके हैं वो लोग क्या क्या पढ़ें, ठीक है। तो आप लोग सबसे पहले कमेंट करके बताइएगा कि किन लोगों ने एसएससी दो चौबीस का फॉर्म है जो कि फॉर्म भरे थे और एग्ज़ाम दिए हैं, और कौन-कौन से लोग हैं जो कि पहली बार आपका SSC GD 2025 का फॉर्म भरेंगे और उसको क्रैक भी करेंगे, ठीक है। तो हम बात कर लेते हैं दोनों के लिए ही, ठीक है, क्योंकि जो रणनीति होता है आपका सबके लिए सेम ही लगभग होता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको ये करना है कि जो आपका SSC GD 24 में जो एग्ज़ाम आपका कंडक्ट हुआ था, तिरपन शिफ्ट में एग्जाम आपका चला था, ठीक है। तो उन तिरपनों शिफ्ट का दोस्तों आपका आंसर की जो आया है ऑफिशियल जो जारी किया गया है उसका कंबाइन करके टेलीग्राम पर भेज दिया गया है। तो उसको आप लोग दोस्तों एकदम बारीकी से उसको पढ़ना है, चाहे आपका SSC GK GS हो, चाहे फ्रेंड्स वो आपका मैथ का हो या रीजनिंग का हो या आपका हिंदी या इंग्लिश का हो, क्योंकि सभी सेक्शन से जो आपका प्रश्न का जो संख्या है इक्वल ही है, ठीक है। और प्रश्नों का संख्या इक्वल है तो आपका नंबर भी इक्वल होगा। तो सभी सब्जेक्ट को आपको बहुत ही बारीकी से पढ़ना होगा। तो आपको करना क्या है कि पी वाई क्यू जितने भी हैं सबको पहले तो खुद से सॉल्व कीजिए। अगर खुद से सॉल्व कर लेते हैं तो ठीक है, अगर नहीं कर पाते हैं, मान लीजिए कि पचास परसेंट ही क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं, तो बहुत सारे ऐसे यूट्यूब चैनल हैं जहाँ पर आपका पी वाई क्यू को सॉल्व कराया गया है, चाहे मैथ का हो, चाहे रीजनिंग का हो, चाहे आपका इंग्लिश का हो, चाहे हिंदी का हो, तो वहाँ से भी आप लोग सहायता ले सकते हैं। अब हम लोग बात कर लेते हैं आपका SSC GD 2025 के आपके syllabus के बारे में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको ये बता दें कि आपका जो ये एग्जाम है आपका कंप्यूटर बेस्ड होता है, यानी कि कंप्यूटर पर एग्जाम होता है ऑनलाइन, ना कि ऑफलाइन होता है। जो लोग नए हैं, जैसा कि पहले भी हम लोग ने बात कर चुके हैं कि रीजनिंग से आपका 20 प्रश्न पूछे जाते हैं। हर एक प्रश्नों का जो नंबर होता है वो आपका दो होता है, यानी कि 20 प्रश्न आपका रीजनिंग से पूछे जाएंगे वो आपका 40 नंबर का पूछा जाएगा। उसी प्रकार से मैथ का भी आपका 40 नंबर का 20 प्रश्न पूछा जाएगा। जीके जीएस के सेक्शन से भी आपका 40 प्रश्न पूछा जाता है 20 नंबर का। और आपका हिंदी या इंग्लिश, या जो लोग हिंदी हैं हिंदी चूज करना चाहते हैं वो हिंदी दे सकते हैं, जो लोग इंग्लिश चूज करना चाहते हैं इंग्लिश में इंग्लिश दे सकते हैं। सब्जेक्ट का बात कर रहे हैं, मीडियम का नहीं, ठीक है। तो ये चार सब्जेक्ट से आपका प्रश्न जो कि पूछा जाता है, कुल आपका 160 नंबर का, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग की बात करेंगे तो पहले जो नेगेटिव मार्किंग था वो दोस्तों आपका वन बाई फोर था। तो अब जो नेगेटिव मार्किंग जो इस साल दो चौबीस में किया गया है वो आपका वन बाई थ्री ही कर दिया गया था, ठीक है, जिससे कि बहुत सारे बच्चों को आपका सहायता भी प्राप्त हुआ था, यानी कि मदद मिला था नंबर को अधिक उठाने के लिए। और जो आपका कट ऑफ है दो चौबीस में वो जो थोड़ा सा बढ़ेगा, उस कारण ही बढ़ेगा क्योंकि आपका जो नेगेटिव मार्किंग है वो आपका वन बाई फोर से वन बाई थ्री कर दिया गया था, ठीक है। इन चारों सेक्शन से जो रीजनिंग है, मैथ है, हिंदी या इंग्लिश है, इन सभी से प्रश्न आपका सभी लगभग सभी सब्जेक्ट, सभी जो टॉपिक जो आपके notification में दिए जाते हैं लगभग सभी से पूछे जाते हैं। लेकिन मामला जो फंसता है वो आकर फंसता है आपका जीके जीएस में, ठीक है, क्योंकि जीके जीएस में कहाँ से क्या पूछ दिया जाए वो ना हम जानते हैं ना आप जानते हैं, वो सिर्फ आपका एसएससी या जो टीसीएस एग्जाम कंडक्ट करवाता है आपका वही जानता है, ठीक है। पिछले बार जब हमने दो चौबीस के क्वेश्चन आंसर की को देखा जीके जीएस के मामले में, तो हमने पाया कि स्टेटिक जीके और आपके जो करंट अफेयर्स थे उससे ही लगभग चालीस परसेंट क्वेश्चन है जो कि आपसे पूछे गए थे। चालीस परसेंट करने का मतलब है आठ से नौ प्रश्न मात्र इन्हीं दो टॉपिक से पूछे गए थे, जिसमें आपका स्टेटिक जीके था और आपका करंट अफेयर्स था। स्टेटिक जीके कहें तो यही आपका नृत्य हो गया, डांस हो गया, ठीक है। इसके अलावा जो आपका शास्त्रीय शास्त्रीय नृत्य, शास्त्रीय भाषा, इन सभी से या ये कौन से संबंध से, कौन से वाद्य से संबंधित है, ठीक है, यही सभी प्रश्न आपके स्टैटिक जीके से पूछे गए थे, ठीक है। अब बात रही कि दो हज़ार पच्चीस पे हम कितना नंबर लाएंगे तो हमारा सिलेक्शन है जो कि पक्का हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग बात कर लेते हैं दो हज़ार तेईस का फाइनल सिलेक्शन के बारे में, ठीक है। हम लोग देखते हैं एस एस एफ पोस्ट का, जो कि आपका SSC GD का सबसे ऊंचा पोस्ट है, और ये जो भी एसएसएफ में आपके मेरिट बनता है जिन लोगों का या जो लोग क्वालिफाई एसएसएफ में करते हैं उनका जो पोस्टिंग होता है वो आपका सिर्फ दिल्ली में ही होता है। गोली बंदूक आपको बिल्कुल नहीं दिया जाता है, मात्र छः घंटा का आपका ड्यूटी रहता है, एकदम ऑफिस वाला आपको फीलिंग आएगा, सैलरी भी आपका अच्छा खासा होता है और आगे का जो पढ़ाई है, आगे की जो तैयारी है वो भी आप आसानी से कर सकते हैं एसएसएफ पोस्ट के लिए, ठीक है। तो उसी का हम लोग बात करते हैं और इसी का जो आपका कट ऑफ है आपका हाई जाता है, ठीक है। कोई भी साल का कट ऑफ देखिएगा तो एसएसएफ का ही कट ऑफ आपका हाई जाएगा। तो मेल कैटेगरी की बात करते हैं ईडब्ल्यूएस का, तो पी एस एस दो तेईस का, सॉरी दो हज़ार बाईस की बात कर रहे हैं हम लोग अभी। तो दो हज़ार बाईस में आपका एक सौ अड़तालीस पॉइंट थ्री वन आपका नंबर है जो कि कट ऑफ गया था एस एस एफ पोस्ट के लिए। वहीं पर you are category में आपका एक one hundred forty nine point five five गया था, ठीक है। कितना में? तो एक सौ साठ में, यानी एक सौ साठ नंबर में एक सौ अड़तालीस नंबर जो लाया होगा उसको एस एस एफ पोस्ट मिला होगा। एक सौ साठ में जो you are के होंगे वो एक सौ उनचास नंबर लाए होंगे तो उसको भी एस एस एफ पोस्ट मिलेगा। वहीं पर फीमेल कैटेगरी की बात करते हैं तो फीमेल में you are category का एक सौ बयालीस नंबर लाने पर ही मिला है, यानी कि लगभग इकहत्तर क्वेश्चन, और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से आपका एक सौ चालीस नंबर लाने वाला को एस एस एफ पोस्ट है जो कि मिला था। एस एस एफ पोस्ट का जो कट ऑफ होता है फ्रेंड्स वो आपका एक ही कट ऑफ निकलता है। हर पोस्ट के लिए जो अलग अलग राज्यों का अलग अलग कट ऑफ निकलता है वैसा आपका एस एस एफ में नहीं देखा जाता है। वहीं पर 2023 की जब हम लोग बात करते हैं तो 2023 में जो जनरल एरिया का जो कटअप, जनरल एरिया का जो कटअप था, यानी कि एक मिनिमम नंबर जहां से आपका सिलेक्शन होना शुरू हो गया था, वो नंबर था आपका बहत्तर नंबर, ठीक है। बहत्तर नंबर से ही सिलेक्शन होना शुरू हो गया था, बहत्तर नंबर 160 में, ठीक है। कहाँ का सिलेक्शन हुआ था तो असम में सिलेक्शन हुआ था बीएसएफ पोस्ट के लिए, ठीक है, जनरल एरिया का था, ठीक है। इसके अलावा यूपी की बात करेंगे तो यूपी राज्य में 135 नंबर से आपका सिलेक्शन होना शुरू हुआ था, ठीक है। किस कोई भी पोस्ट मिला हो लेकिन 135 नंबर अगर आप लाते तो आपका सिलेक्शन होता यूपी में, ठीक है। इसके अलावा फीमेल की बात करते हैं तो फीमेल बिहार का जो है 118.5 नंबर लाया, ये पिछला बार दो हज़ार तेईस का कटअप निकला था, दो चौबीस का तो भी आया नहीं है, जैसा आएगा तो हम लोग आपको सूचना दे देंगे, चाहे वो टेलीग्राम के माध्यम से दे या यूट्यूब के माध्यम से दे, कहीं भी दे, लेकिन देंगे जरूर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी जो कि आपको मालूम होना चाहिए था। तो याद रहे कि कम से कम तो आपको डेढ़ सौ नंबर टारगेट रखना ही होगा, तभी जाकर 2025 में आपका सिलेक्शन है जो कि कंफर्म होने वाला है और जो पोस्ट चाहिएगा वो पोस्ट आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे भारत।